नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको लेकर जा रहे हैं South Korea के अनोखे, अजनबी और विचित्र Facts की तरफ। South Korea जो कि एक ब्यूटीफुल और कल्चरल रिच देश है, इसके अंदर कई ऐसे सीक्रेट्स हैं जो आप शायद ही आपने पहले कभी सुने हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Fact नंबर टेन, आप South Korea में रेड इंक का यूज नहीं कर सकते, खासकर डॉक्यूमेंट्स में सिग्नेचर करते समय। ऐसा माना जाता है कि रेड इंक का इस्तेमाल मौत का संकेत है। तो आप जब भी South Korea जाएं तो रेड इंक को घर पर रखकर जाएं। Fact नंबर नाइन, जब आप एक वर्ष के होते हैं तो आपका बर्थडे सेलिब्रेट किया जाता है, परंतु South Korea में जब कोई बच्चा पैदा होता है तो उसे एक वर्ष का माना जाता है और सभी के जन्मदिन प्रत्येक वर्ष एक जनवरी को मनाए जाते हैं और प्रत्येक व्यक्ति एक वर्ष बड़ा हो जाता है। आपको सुनने में अजीब लगेगा कि यदि कोई व्यक्ति इकतीस दिसंबर को पैदा हुआ है तो वह एक जनवरी को दो वर्ष का हो जाएगा। काफी अजीब है ना? तो आप South Korea के अकॉर्डिंग अपनी एज Comment कीजिए। Fact नंबर एट, जब आप किसी से पहली बार मिलते हैं तो आप उनसे उनकी हॉबीज, नौकरी, पसंद नापसंद आदि के बारे में पूछते हैं, परंतु South Korea में अगर आपसे आपका ब्लड ग्रुप पूछा जाए तो आश्चर्यचकित ना होना, क्योंकि कोरिया में ऐसा माना जाता है कि आपका ब्लड ग्रुप आपके आंतरिक रूप से जुड़ा हुआ है। अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को Like करें, चैनल को Subscribe करें। ये आपके लिए तो फ्री है, परंतु इससे मेरी काफ़ी मदद होती है। Fact नंबर सेवन, जहां इंडिया में इंटरनेट स्पीड बहुत कम आती है, वहीं कोरिया की इंटरनेट स्पीड दुनिया में सबसे तेज है। यहाँ की 93% आबादी इंटरनेट का उपयोग करती है और परिवहन, शहर के सेंटर्स और अन्य सार्वजनिक क्षेत्रों में आप इंटरनेट फ्री में यूज कर सकते हैं। यहाँ आपको एक एच डी मूवी डाउनलोड करने में सिर्फ तीन सेकंड का समय लगता है। Fact नंबर सिक्स, एक पंखा कैसे आपकी जान ले सकता है? अब आप सोच रहे होंगे एक पंखा? जी हाँ, South Korea में लोग पंखा चलाकर नहीं सोते, क्योंकि वह ऐसा मानते हैं कि पंखा शरीर का तापमान कम कर देता है और हाइपोथर्मिया यानी शरीर का असामान्य रूप से कम तापमान का कारण बन सकता है, जिससे सांस लेना मुश्किल हो जाता है और लोगों का दम घुटने लगता है। इन मान्यताओं के कारण South Korea में पंखों में शट ऑफ टाइमर आता है। Fact नंबर फाइव, अगर मैं आपसे पूछूं कि एशिया में सबसे ज़्यादा शराब किस देश के लोग पीते हैं तो कुछ लोग कहेंगे चीन तो कुछ जापान, परंतु सबसे ज़्यादा शराब South Korea के लोग पीते हैं। जी हाँ, यहाँ का एक व्यक्ति औसत 12.3 लीटर अल्कोहल एक साल में पीते हैं और विश्व में सबसे ज़्यादा शराब पीने में सेवनटीन्थ नंबर पर आते हैं। Fact नंबर फोर, जब आपको किसी चीज़ से डर लगता है तो उसे फोबिया कहा जाता है, परंतु South Korea में एक टेट्रोफोबिया है जिसका अर्थ होता है चार नंबर से बचना। अर्थात South Korea के बारे में एक दिलचस्प मजेदार Fact ये है कि यहाँ चार एक अशुभ संख्या है, इसलिए लिफ्ट में आपको अक्सर मंजिल के लिए एक, दो।
तीन और चार की जगह पर एफ़ दिखेंगे। ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि कोरियाई भाषा में चार के लिए शब्द मृत्यु के लिए शब्द के समान है। कोरियाई भाषा में नंबर चार का मतलब मृत्यु होता है। मुझे लगता है मुझे भी अपना Fact नंबर फोर की जगह एफ़ यूज़ करना चाहिए। और आपको किस चीज़ से सबसे ज़्यादा डर लगता है, Comment में बताएँ। Fact नंबर थ्री, निश्चित रूप से आपको संगीतकार साई का गाना गंगनम स्टाइल याद होगा, जिसने अपने आकर्षक लिरिक्स और यूट्यूब पर वायरल होने के कारण वेस्टर्न कंट्रीज़ में अधिकांश लोगों को के पॉप के बारे में परिचय कराया था। और गंगनम स्टाइल इतना लोकप्रिय था कि यह यूट्यूब पर एक बिलियन व्यूज़ पाने वाला पहला गाना था। और अब South Korea में बीटीएस बैंड काफ़ी पॉपुलर है, जिस पर भी मैंने शॉर्ट वीडियो बनाई है। आप आई टैब पर क्लिक कर देख सकते हैं, परंतु पहले इस वीडियो को पूरा देखें। Fact नंबर टू, जहां भारत में महिलाएं मेकअप करने में घंटों लगा देती हैं, वहीं South Korea को दुनिया की मेकअप राजधानियों में से एक कहा जाता है। यहाँ पुरुष महिलाओं की तुलना में काफ़ी अधिक मेकअप करते हैं। सियोल के पूरे जिले कॉस्मेटिक दुकानों के लिए समर्पित हैं। Fact नंबर वन, खाने के शौकीन लोग तो आपको हर जगह मिल जाते हैं। इसी प्रकार यहाँ के लोगों को किमची नामक फूड अत्यधिक पसंद है। किमची के ढाई सौ विभिन्न प्रकार हैं। किमची एक प्रकार का सलाद है जिसका स्वाद कुछ कुछ अचार जैसा होता है। आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को Like करें, चैनल को Subscribe करें और अपने दोस्तों के साथ Share करना ना भूलें, जिससे वह भी South Korea के बारे में जान पाएं। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.